उत्तर प्रदेश की योगी आदितिनाथ सरकार राज में बढ़ती जनसंख्या को लेकर काफी चिंतित है और बढ़ती अवादी पर लगाम लगाने के लिए योगी सरकार ने काम शुरू कर दिया है जिससे उमीद है कि राज में तेजी से बढ़ती अवादी को रोका जा आपको बता दे कि योगी सरकार एक नई जनसंख्या नीती पर काम कर रही है इस नीती के तहट जिनके दो से अधिक बच्चे हैं उन्हें सरकार की कल्यानकाडी योजनाओं का लाव लेने से या पंचायत चुनाओं लरने से रोका जा सकता है एक रिपोर्ट के मुताबिक र लिया जाएगा और उत्रप्रदेश में लागू किया जाएगा मतलब साफ है कि सियम योगी राज्य में बढ़ती आबादी को रोकने की तैयारी कर रहे हैं और जल्द ही इसे लागू भी किया जाएगा खबर के मुताबिक दो से ज्यादा बच्चे वाले लोगों को सरकार क जन गल्यानकारी और जनाओ की सुविधाओ को रोकने पर भी विचार हुआ है इसके साथ ही दो से अधिक बच्चे वाले सरकारी करमचारियों को स्कूल फीज जैसे भत्ते रोके जा सकते हैं इसके अलावा यह भी प्रस्ताओ रखा जा सकता है कि जिनके दो से अधिक बच् हलाकि यह एक कठिन निर्ने होगा लेकिन देश के विकास के लिए जन संख्या पर लगाम लगाने की भी जरूरत है और योगी आदितनात ऐसे CM है जो करे फैसले लेने से पीछे नहीं हरते ऐसे में जल्द ही इस योजना को उत्तर प्रदेश में लागू किया जा सकता है गेरो